Hello friends, welcome to my YouTube channel technical R K. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए को New House. तो दोस्तों आइए चलते हैं, सबसे पहले House का यहाँ पर वीडियो देख लेते हैं।
हे गाइस, तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे House की प्लानिंग के यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों ये रहेगा हमारे House का बाहरी फ्रंट लुक। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कॉलोनी के अंदर लाइन से यहाँ पर New House बनाए जा रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। कॉलोनी के अंदर दोस्तों यहाँ पर और भी New House यहाँ पर बने हुए हैं, जिसके अंदर लोग वगैरह यहाँ पर रह रहे हैं। तो दोस्तों ये है वो कॉलोनी जिसके अंदर आप देख सकते हो दोस्तों तीस फीट चौड़ा आपको आरसीसी से बना हुआ रोड देखने को मिल जाएगा। आइए दोस्तों मैं आपको अंदर से House दिखा देता हूँ कि आपको इसके अंदर क्या क्या फैसिलिटी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये रहेगा हमारे House, जिसका आप यहाँ पर बाहरी फ्रंट लुक यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों ये रहेगा हमारे House का बाहरी फ्रंट लुक। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पर अंदर की तरफ एंट्री करते हैं तो दोस्तों ये रहेगा हमारा मेन अंदर का एंट्री एरिया। तो दोस्तों ये रहेगा हमारा मेन एंट्री एरिया। जैसे ही हम यहाँ पर अंदर की तरफ एंट्री करते हैं तो दोस्तों ये रहेगा हमारा नीचे की तरफ कार पार्किंग एरिया, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। एंड दोस्तों इस जस्ट इसके ऊपर की तरफ आपका जीना रहेगा और दोस्तों यहाँ से रहेगा हमारी मेन अंदर की तरफ एंट्री एरिया। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पर एंट्री करते हैं तो दोस्तों ये पूरा का पूरा रहेगा ड्राइंग एरिया। जस्ट इसके ऊपर की साइड देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर फोर सीलिंग का काम चल रहा है। डिफरेंट टाइप के आपको यहाँ पर न्यू टाइप की फोर सीलिंग देखने को मिल जाएगी। दोस्तों ये पूरा का पूरा एरिया रहेगा हमारा ड्राइंग एरिया। तो दोस्तों जस्ट जैसे ही हम यहाँ पर थोड़ा आगे की तरफ आते हैं तो दोस्तों ये रहेगा डाइनिंग एरिया, जिसमें भी आप देख सकते हो ऊपर की तरफ आपको डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। दोस्तों यह पूरा का पूरा डाइनिंग एरिया रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। जस्ट सामने की तरफ दोस्तों हमारे दो बेडरूम रहेंगे। जैसे दोस्तों आगे आते हैं तो दोस्तों ये रहेगा हमारा ओपन किचन। जी हाँ दोस्तों ये रहेगा हमारा ओपन किचन, फुल्ली मॉड्यूलर रहेगा। इसमें भी आपको डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों ये पूरा का पूरा ओपन किचन रहेगा। एंड दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये दो बेडरूम रहेंगे। एंड दोस्तों ये पूरा का पूरा ओपन किचन रहेगा। मैं आपको ये एरिया दिखा देता हूँ दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हो वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर एक विंडो और ऊपर एयर फैन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जस्ट इसके सामने की तरफ हमारा ड्राइंग एरिया और डाइनिंग एरिया हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया पूरा का पूरा यहाँ पर किचन एरिया। इसके अंदर आपको पूरा मॉड्यूलर किचन मिलेगा, फर्नीचर वगैरह इसमें लगा हुआ आपको यहाँ पर मिलेगा। एंड दोस्तों आइए चलते हैं, मैं आपको यहाँ पर फर्स्ट बेडरूम दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये रहेगा हमारा बड़े साइज़ में फर्स्ट वाला बेडरूम। इसमें भी आप देख सकते हो दोस्तों डिफरेंट टाइप के आपको यहाँ पर फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर भी दोस्तों आपको कलर वगैरह पुट्टी वगैरह का पूरा काम कंप्लीट मिलेगा। एंड दोस्तों इस वाले बेडरूम में आप देख सकते हो आपको पत्थर से बनी हुई आपको यहाँ पर मार्बल वाली अलमारी बनी हुई यहाँ पर अवेलेबल मिलेगी। जी हाँ दोस्तों यहाँ पर ये मॉड्यूलर अलमारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको यहाँ पर फर्नीचर का काम भी कंप्लीट करा कर दिया जाएगा।
तो दोस्तों ये है जिसमें ऊपर की तरफ आप देख सकते हो डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन रहेगी। वेंटिलेशन के लिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। वेंटिलेशन के लिए दोस्तों यहाँ पर इस वाले बेडरूम में आपके यहाँ पर एक विंडो रहेगा, जहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एयर वगैरह, कूलर वगैरह और एसी वगैरह आप यहाँ पर लगवा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा फर्स्ट वाला बेडरूम, जिसके अंदर आप देख ने देख लिया कि मॉड्यूलर आपको एक अलमारी इसके अंदर अटैच में मिलेगी। एंड दोस्तों जस्ट इसके सामने की तरफ दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ये रहेगा आपका अलग से ले लेट और बाथ एरिया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ऊपर की तरफ देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर भी आपको डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। जस्ट दोस्तों यहाँ पर जो ये यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, ये रहेगा हमारा पूरा का पूरा बाथ लेट और बाथ एरिया। यह दोस्तों इसमें भी आपको सारे कनेक्शन अवेलेबल मिल जाएंगे। वेंटिलेशन के सामने आपको एक विंडो देखने को मिल जाएगी। एंड दोस्तों जो ये लेट और बाथ का जो एरिया है वो आपको यहाँ पर अलग से देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आइए चलते हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। दोस्तों ये रहेगा हमारा सेकंड वाला बेडरूम, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, इसमें भी आपको डिफरेंट टाइप की फोर सीलिंग की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। ये रहेगा हमारा सेकंड वाला बड़े साइज़ में बेडरूम। तो दोस्तों यहाँ पर इसमें सामने की तरफ भी आप देख सकते हो दोस्तों, ये रहेगा पूरा का पूरा वेंटिलेशन एरिया, जो दूसरे वाले रूम से भी कनेक्टेड है और इस वाले रूम से भी कनेक्टेड है। एंड दोस्तों ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रहेगा वेंटिलेशन के लिए, जहाँ पर एयर वगैरह आती रहेगी मकान में, किसी भी तरह की कोई सीलन यहाँ पर नहीं आएगी। एंड दोस्तों आपको इस वाले बेडरूम में आपको मैं दिखा देता हूँ दोस्तों, आपको इस वाले बेडरूम में अटैच में लेट और बाथ यहाँ पर मिल जाता है। हाँ तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ दोस्तों, ये रहेगा हमारा बेडरूम सेकंड वाला, जिसके अंदर दोस्तों आपको अटैच में और लेट और बाथ यहाँ पर देखने को मिल जाए। काफ़ी बड़ा दोस्तों स्पेस रहेगा, वेंटिलेशन के लिए एक विंडो रहेगा इसके अंदर। और इसके अंदर दोस्तों आपको सारे जो कनेक्शन है गीज़र के, शावर के, सारे कनेक्शन यहाँ पर लगे हुए देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये हो गया हमारा सेकंड वाला बेडरूम, जिसमें आपको अटैच में लेट और बाथ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा सेकंड बेडरूम। पूरा नीचे का पोर्शन मैंने आपको दिखा दिया कि आपको इसमें यहाँ पर दो बेडरूम मिल रहे हैं, दो लेट बाथ यहाँ पर मिल रहे हैं, एक डाइनिंग एरिया मिल रहा है, एक ओपन किचन मिल रहा है और एक ड्राइंग एरिया मिल रहा है। तो दोस्तों ये तो नीचे का पोर्शन हो गया। आइए दोस्तों मैं आपको ऊपर का पोर्शन दिखा देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से जैसे हम एंट्री करते हैं तो दोस्तों ये रहेगा हमारा जीना एरिया। यहाँ पर स्टील की रेलिंग वगैरह कम्प्लीटली लगा कर दी जाएगी। जीने में भी आप देख सकते हो दोस्तों मार्बल का यूज़ किया गया है, जिसमें देख सकते हैं दोस्तों मॉडुलर जो भी टाइप के जो जीने बनाए जा रहे हैं उस टाइप का आपको यहाँ पर जीना देखने को मिल जाएगा। ये हमारे House का बाहरी फ्रंट लुक था। यहाँ पर कांच वगैरह बिल्कुल लगाकर कम्प्लीटली आपको दिया जाएगा।
तो दोस्तों ये तो हो गया पूरा का पूरा जीना एरिया, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे दोस्तों आगे की तरफ चलते हैं तो दोस्तों ये रहेगा हमारा टेरेस एरिया। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी बड़ी साइज़ में आपको यहाँ पर टेरेस एरिया देखने को मिल जाएगा। कॉलोनी आप देख सकते हो दोस्तों, Approved Colony आपको यहाँ पर मिल रही है, सारी फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी। House के जस्ट बाहर आपको आरसीसी से बने हुए तीस फीट चौड़े रोड यहाँ पर बने हुए देखने को मिल जाएंगे। कॉलोनी में देख सकते हो दोस्तों और भी House यहाँ पर बनाए गए हैं, लोग वगैरह यहाँ पर रहना शुरू हो गए हैं। सारी फैसिलिटी आपको इस कॉलोनी के अंदर मिल जाएगी। पास ही में आपको मेन मार्केट, बच्चों के लिए इंग्लिश मीडियम स्कूल वगैरह यहाँ पर मिल जाएंगे। और भी यहाँ पर New House यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के House हैं, अलग अलग साइज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जस्ट दोस्तों इन्हीं House के पीछे की तरफ और भी यहाँ पर New House बनकर कंप्लीट हो चुके हैं, जिनकी साइज़ है दोस्तों पच्चीस बाई पचास। अगर आपको इनमें इंटरेस्टेड है तो दोस्तों आप ये वाली भी वीडियो देख सकते हैं, मैंने इनकी भी अंदर की वीडियो बना रखी है। तो दोस्तों ये था हमारा वो House जिसका मैंने अभी का वीडियो बनाया है, जिसमें अभी काम चल रहा है। तो इसमें आप देख सकते हो इसमें कैसा मटेरियल यहाँ पर यूज़ किया गया है, इसलिए यहाँ पर ये मैंने वीडियो बनाया। जस्ट दोस्तों ठीक कुछ ही दिनों बाद यह House बिल्कुल कंप्लीट यहाँ पर हो जाएगा। इसकी एक और वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यह House कंप्लीट होने के बाद आपको इसमें क्या-क्या फैसिलिटी मिलेगी, जैसे इसमें फर्नीचर वगैरह, लाइट वगैरह, ये बिल्कुल आपको कंप्लीट होने के बाद यह House कैसा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल से जुड़ जाएं, इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों ये था हमारा वो House जिसमें आपको मैंने बता दिया, आपको इसमें दो लेट और दो बाथ आपको देखने को मिल जाएंगे, दो बेडरूम यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, बड़े साइज़ में आपको बेडरूम मिल रहे हैं, डाइनिंग एरिया, ड्राइंग एरिया देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको ओपन किचन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों House का यहाँ पर पूरा काम हो चुका है, बस अब इसमें कलर वगैरह का यहाँ पर काम स्टार्ट हो चुका है। जल्दी दोस्तों इस House का एक और कंप्लीट एक वीडियो और मैं लेकर आने वाला हूँ। तो दोस्तों आपने House देख लिया, फुल्ली वेंटिलेशन आपने देख रखा है, House के अंदर फुल वेंटिलेशन है। अभी यहाँ पर लाइट नहीं है, फिर भी आप देख सकते हो पूरे House के अंदर आपको अच्छे से रोशनी देखने को मिल रही है। House काफ़ी बड़े हैं दोस्तों, UIT अप्रूव्ड कॉलोनियाँ मिल रही है, बेस्ट फैसिलिटी आपको देखने को यहाँ पर मिल रही है। तो दोस्तों अगर आप इन House में इंटरेस्टेड हैं या हमारी साइट पर आप विजिट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर साइट पर विजिट करा दूंगा और यहाँ पर सभी साइज़ के अलग-अलग साइज़ के जो हमारे पास House है वो सारे House आपको यहाँ पर दिखवा दूंगा। तो देख सकते हैं दोस्तों लाइन से सारे UIT Approved Colony के अंदर आपको ये House बनाकर दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करें।
हाँ तो दोस्तों अब बात कर ली जाए House के Plot साइज की, तो दोस्तों House का Plot साइज है पच्चीस बाई चालीस, जो कि पूरा एक हज़ार Square Feet होता है। एंड दोस्तों बात करी जाए House के डॉक्यूमेंट्स की, तो दोस्तों आपको इस House के डॉक्यूमेंट्स में रजिस्ट्री और पट्टा यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। एंड दोस्तों बात करी जाए House के ऊपर Loan की, तो दोस्तों आपको इस House के ऊपर प्राइवेट और गवर्नमेंट बैंक दोनों ही बैंक से नब्बे परसेंट तक Loan भी यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा।
और साथ ही साथ दोस्तों बात करी जाए उसके ऊपर सब्सिडी की, तो दोस्तों आपको इस House के ऊपर दो लाख सड़सठ हजार रुपए तक की फ्री गवर्नमेंट सब्सिडी भी यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगी। एंड दोस्तों अब बात करते हैं House की प्राइस की, तो दोस्तों House का यहाँ पर डिमांड प्राइस रखा गया है मात्र चालीस लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, ये House का डिमांड प्राइस है मात्र चालीस लाख रुपए। प्राइस आपको यहाँ पर नेगोशिएबल मिल जाएगा, प्राइस को यहाँ पर कम या ज्यादा किया जा सकता है। एंड दोस्तों अब बात करते हैं House के एड्रेस की, तो दोस्तों House का एड्रेस है राजस्थान की Kota सिटी, विकास नगर, Borkheda. जी हाँ दोस्तों, जो हमारी कॉलोनी है इसका नाम है विकास नगर, जो कि Borkheda साइड पर है। एंड दोस्तों बात करी जाए कॉलोनी की सुविधाओं की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कॉलोनी हमारी यहाँ पर UIT अप्रूव्ड आपको कॉलोनी मिल जाएगी। कॉलोनी के अंदर आपको दोस्तों यहाँ पर तीस फीट और चालीस फीट चौड़े आरसीसी से बने हुए रोड अवेलेबल मिल जाएंगे, नालियां बनी हुई मिल जाएगी, बिजली के पोल लगे हुए मिल जाएंगे, पानी की सप्लाई आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगी। एंड दोस्तों इस कॉलोनी से मात्र पाँच किलोमीटर के अंदर अंदर के एरिया में आपको एलन सुपात मिल जाएगा, Borkheda का मेन मार्केट मिल जाएगा, Kota जंक्शन रेलवे स्टेशन मिल जाएगा। एंड दोस्तों यहाँ पर जो Borkheda की जो सारी फैसिलिटी है आपको सारी पाँच किलोमीटर के अंदर अंदर के एरिया में यहाँ पर मिल जाएगी। और दोस्तों अगर आप नए हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ इस बेल के आइकन पर क्लिक कर लें ताकि New House और Property से रिलेटेड जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ वो आपको यहाँ पर सबसे पहले मिल जाए और आप हमारे इस चैनल की मदद से एक अच्छी Property यहाँ पर परचेस कर सके। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में और New House और प्लानिंग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।